जय माता की सभी को। आज जानकारी लेकर के आए हैं नजर उतारने के यंत्र के ऊपर। देखिए, हमारा एक वीडियो है चंद्र ग्रहण का, जो वीडियो है चंद्र ग्रहण में क्या कर सकते हैं, उसके डिस्क्रिप्शन में आपको नजर उतारने का मंत्र भी मिल जाएगा और वो मंत्र सौ प्रतिशत सिद्ध है, गुरुओं से मिला हुआ है। क्योंकि ये जो झाड़े वाड़े के मंत्र होते हैं, हम हमेशा बोलते हैं इनके लिए खास गुरुओं की जरूरत नहीं होती कि आप गुरु धारण करना ही जरूरी है। बस किसी भी शुभ मुहूर्त पे ग्रहण में आप इसको एक हजार आठ बार आपको ये जपना होता है, सिद्ध करना होता है, उसके बाद ये सौ प्रतिशत कार्य करता है। तो आज मंत्र की बात नहीं करेंगे, आज यंत्र की बात करेंगे। तो यंत्र क्या होता है, उसमें अक्षर वगैरह बने होते हैं। तो इस यंत्र को या तो छोटे से तांबे के ताबीज के टुकड़े, तांबे के जो टुकड़े होते हैं ना, उस पे बनवा लीजिए आप, या भोजपत्र पे चंदन से लिख सकते हो, और या फिर आप इसको किसी सफेद कागज पे भी बना सकते हो। अगर भोजपत्र नहीं अवेलेबल होता है, ताम्रपत्र नहीं अवेलेबल होता है, तो कोई बात नहीं। देखिए, ये यंत्र बहुत सारे हैं हमारे पास, तो गुरुओं से मिली हुई चीजें हैं ये। पर इनको ये होता है कि जैसे लोग होते हैं कि छोटे बच्चे हैं, उनको बुरी नजर दोष हो जाता है, हमारे काम धंधे को बुरी नजर लग जाती है, व्यापार स्थल पे दुकान वगैरह हमने कर रखी है, आ, कई लोगों के शोरूम होते हैं, अच्छी जिनकी कमाई होती है, अच्छा जो जॉब पे होते हैं, अच्छी नौकरी लगी होती है, किसी के घर मकान को भी नजर हो जाती है, तो नजर हर प्रकार से हर चीज को लगती है। और कहावतें भी है कि बुरी नजर तो पत्थर को भी फाड़ देती है, तो ये बात बिल्कुल सत्य है। तो जो लोग मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं, उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप मंत्र लेकर के मंत्र भी सिद्ध कर सकते हो किसी पुण्य शुभ मुहूर्त पर। परंतु आज यंत्र की बात करेंगे तो यंत्र जो है, यंत्र का आपको फोटो भी मिल जाएगा। तो जैसा आपको वीडियो के अंदर फोटो में मिलेगा यंत्र, उसी प्रकार का यंत्र या तो आप कोरे कागज पे बनाओ या भोजपत्र पे या फिर ताम्रपत्र पे खुदवा सकते हो। अगर आपकी दुकान है तो छोटे से तांबे के टुकड़े पर इस यंत्र को बनवाइए, अंकित करवाइए, किसी भी स्याही से करवा सकते हो, या फिर जैसे गुदवा लेते हैं, मशीन होती है एक तांबे पर लिखने वाली, उससे। तो इसको उस पर लिखवाकर अपने व्यापार स्थल दुकान पे या फिर अपने घर मकान की मुख्य द्वार की जो चौखट होती है वहां पर टांग दो। इसका एक खास पूजन होता है, पूजन करने के बाद। और जो जैसे छोटे बच्चे होते हैं तो एक ता, तावीज मिलते हैं तांबे के, तो उसमें भोजपत्र पर ये आप अष्टगंध से लिख सकते हो। अष्टगंध अवेलेबल नहीं होती है तो अनार की कलम से आप इसको चंदन से भी लिख सकते हो, रोली से लिख सकते हो, किसी भी प्रकार की लाल स्याही से आपने ये यंत्र लिख लेना है। और उसको सूखने के बाद पूजन इत्यादि करके धूप, दीप, नैवेद्य आदि से इसका पूजन करें, पुष्प आदि चढ़ाएँ अक्षत पुष्प से और दीपक जला करके इस यंत्र में जिस भी देवी देवता इष्ट को आप मानते हो, उसके चरणों में इसको समर्पित करके उनसे प्रार्थना करें कि यह इस यंत्र की सिद्धि मैं चाहता हूँ और इसका पूजन करके मैं इसको धारण कर रहा हूँ तो इसकी जो ऊर्जा है वो मुझे बचाए। इस प्रकार से आप बोल देना आप लोगों ने और ये यंत्र जो है तावीज में डाल करके इसको धारण कर लेना है। जैसे बच्चे हैं, बच्चे भी इसको डाल सकते हैं, आप बाजू पे भी बाँध सकते हो, गले में भी इसको डाल सकते हो, वो आपकी इच्छा है कहाँ पर आपने बांधना है। तो भोजपत्र पे लिख के तावीज में भी डाल सकते हो, कागज़ पे लिख करके आप एक पॉलिथीन में लपेट के भी तावीज में डाल के इसको धारण कर सकते हो। अपने व्यापार स्थल पर इसको भोजपत्र पे लिख के चिपवा, चिपका सकते हो। इसको चिपकाने से क्या होगा कि आपका जो कार्य स्थल है, दुकान वगैरह है तो उसमें बुरी नज़र नहीं है, लगती है लोगों की, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमारी अच्छी सेल हो रही होती है और कोई भी आता है तो हमारी सेल को देख करके कहीं ना कहीं मन में उसके ये विचार उत्पन्न होता है कि वाह, इसका तो काम धंधा बहुत अच्छा चला हुआ तो नज़र दोष बहुत जल्दी हमारे काम धंधे को लग जाता है और हम लोग क्या सोचते हैं, किसी ने हमारे ऊपर कुछ करवा दिया। देखिए, कई जगह पे नज़र भी दोषी होती है इस चीज़ में। तो ये बुरी नज़र उतारने का यंत्र है। इसको आप किसी भी कागज़ पर बनाइए, अपने व्यापार स्थल पर पूजन करके इसका, बढ़िया से इसका पूजन करें। अष्टगंध अगर अवेलेबल हो सकती है तो उससे ही इसको लिखें, या फिर आप, मैं बता रही हूँ, चंदन से भी लिख सकते हो, रोली से लिख सकते हो। तो क्या होता है कि कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने दुख से दुखी नहीं हैं, दूसरों के सुख से दुखी हैं। और आजकल तो नब्बे प्रतिशत दुनिया ऐसी ही हो गई है कि खुद के दुख से कोई दुखी नहीं है। आ, मेरा पड़ोसी सुख से जी रहा है, उसका काम धंधा बढ़िया है, मेरा काम नहीं चलता है, तो नजर दोष के कारण भी ऐसा हो सकता है। तो नजर दोष उतारने के लिए इस यंत्र को आप जरूर बनाएँ, जरूर धारण करें और इस पर विश्वास भी करें। ये कोई गूगल से उठाई हुई जानकारी नहीं है, ये तो गुरुओं से मिली हुई चीजें हैं और बहुत सारे ऐसे यंत्र हमें अवेलेबल हमारे गुरु महाराज के द्वारा करवाए गए हैं जो आम जगत के कल्याण के लिए हैं। तो उन्हीं के आदेश से हम इनको यूट्यूब पर डाल रहे हैं। वैसे हमने आज तक इनको यूट्यूब पे नहीं डाला है, छिपा के रखी है ये चीज। परंतु क्या है कि जो लोग इस कैटेगरी से जुड़े हैं, देखिए चैनल वो ही देखते हैं जो इन चीजों में मान्यता रखते हैं। और ये बिल्कुल सिद्ध मंत्र है, बिल्कुल सॉरी यंत्र है। इसको जैसे अंकित किया गया है उन्हीं अक्षरों से आपने ये बनाना है, क्योंकि अक्षरों का अपना एक महत्व होता है इनमें। जैसे सात चार छः सात छः, इनका एक महत्व होता है। ये किसी ना किसी बात का जो मंत्र वगैरह होते हैं ना, जैसे वेद हैं, पुराण है, उनमें जो तंत्र के क्षेत्र में जाता है, उनके जैसे कोई श्लोक है उसके अक्षरों के भांति इनको, इनकी जो अंक है, अंकों का एक अलग शास्त्र है।
तो इनमें जो ऊर्जा है, श्री गुरु गोरखनाथ जी नमः, श्री गुरु गोरखनाथ जी के आप भोग प्रसाद चढ़ा सकते हो और उनका नाम लेकर के लूना चमारिन की दुहाई दे करके इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हो, अपने किसी भी इष्ट के सामने रख के इसको पूजन करके। जो देवी माँ को मानते हैं उनके लिए देखिए आसान हो ही जाता है ये सभी काम आ, क्योंकि जो माता रानी माँ कालिका से जुड़े हैं, माँ भगवती जगदम्बा दुर्गा से जुड़े हैं, माता पाथरी वाली मैदान वाली, तो ये सभी गुरुओं के आगे चलने वाली शक्तियाँ हैं और गुरु गोरखनाथ जी की दुहाई इसमें लगी है लूना चमारिन की। लूना चमारिन को सभी जानते हैं, ये गुरु गोरखनाथ जी की शिष्या थी जो बहुत बड़ी तांत्रिक थी। अगर आपकी सिद्धियाँ शक्तियाँ भी साथ नहीं देती हैं तो आप लूना चमारिन की दुहाई से बहुत सारे कार्य करवा सकते हो। और क्योंकि कई मंत्र ऐसे भी होते हैं जो हमारे पास भी हैं कि दुहाई गुरु गोरखनाथ की आ, मेरा काम ना करे तो लूना दे चमारी की कुंड में पड़े। आ, जो लास्ट में लाइनें होती है मंत्रों की, सुनी होगी सबने, देखा भी होगा, सुना भी होगा। तो ये बहुत बड़ी तांत्रिक थी जो शक्तियों को साधने में गुरु गोरखनाथ की शिष्या मानी गई हुई मानी गई है ये। तो जी ये जानकारी थी नजर, बुरी नजर उतारने के यंत्र के ऊपर। कोई भी चीज आपको अगर यंत्र मंत्र हमारे द्वारा दिए जाएँगे तो आप यकीन से उनको जपिएगा, विश्वास से उनको करिएगा। वो कोई गलत चीज हम नेट पे नहीं डालते हैं, हम अच्छी जो किसी के काम आ सके वो ही जानकारी डालते हैं। तो सभी लोग करते रहिए। और मैं पिछली वीडियो में बोल चुकी हूँ, भगवान दत्तात्रेय को गुरु बनाने की विधि भी हमने डाली है। जिनको मंत्र चाहिए वो मंत्र भी व्हाट्सएप के जरिए ले सकते हैं। गुरु दत्तात्रेय जी का वो मंत्र भी आप लोगों को अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो जी सभी को जय माता की। चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल से जुड़े रहिए। बढ़िया, अच्छी और सही जानकारी आपको हमारे चैनल से मिलेगी। देखिए विश्वास से अगर आप ओम भी जप लेते हो तो वो भी बहुत कुछ है, राम भी जप लेते हो तो वो भी बहुत कुछ है। तो सभी को जय माता।